अस्सलाम अलेकम एबबन मैं हूं मामत तल्हा और आप लोग देख रहे हैं तरह स्वेस अकैडमी फर्स्ट एक MST के MCQs की प्रेक्टिस जारी है और आज हम लोग सॉल्फ करने वाले हैं 2014 में कराची बोर्ड में जो MCQs आये थे उनको सॉल्फ करके प्रेक्टिस करेंगे प्रेशर को 4 गुना कर दें तो वॉल्यूम पे क्या असर पड़ेगा प्रेशर को किया हमने 4 टाइम्स और टेम्प्रेचर को किया डबल तो एक relation है जो कि हम जानते हैं पहले question के अंदर समझा रहे हैं P V over T इनका जो ratio है ये constant रहता है अब ये तो constant वाली term आ गई न relation हमें pressure और temperature का है volume find करना है तो T दर जाके हो जाएगा multiply और P हो जाएगा divide और constant रहेगा अपनी जगह पर क्योंकि वो तो constant ही रहता है अब ये कह रहे हैं ये तो actual V का answer आ रहा है अब ये कह रहे हैं कि क्या हो जाएगा volume अगर हम क्या करें अगर हम कर दें temperature को doubled और pressure को 4 times temperature को कर दें double और pressure को कर दें 4 times ठीक है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 2 1s are 2, 2 2s are 4 ये हो जाएगा 1 over 2 और T over P आ गया और यहाँ पर V dash बचा और आपको के लिए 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 नजर आ रहा है कि constant तो बहराल चले गई T over P किसके बराबर है actual volume के तो यह हो जाएगा 1 over 2 actual volume और यहाँ पर लिखावा है V dash तो इसका मतलब इस case के अंदर जो volume है वो हो जाएगा आधा, half Question number 2, additions of KCl and AgCl solution causes क्या cause करता है? It decreases in the ionization of silver chloride इसको याद रखना है? Directly बस value ही है, कुछ solution तो है नहीं है इसमें Number 3, metals placed above hydrogen in the electrochemical series याद रखो, वो metal जो के electrochemical series में hydrogen से उपर है वो हैं बड़े ही, वानिके वो खुद जो है, वो oxidize होते हैं ठीक है ना? और जो भी खुद oxidize होते हैं, वो कौन से agents कहलाते हैं? वो कहलाते है, reducing agents ठीक है, वो oxidation कर रहे हैं, वो reducing agent है, जो के खुद oxidize हो जाते हैं तो oxidize से याद रखो, या reducing agent के नाम से याद रखो, उपर वाले और जो नीचे वाले है, hydrogen के, they are oxidizing agents नमबर फोर, during experiment average of several replicate measurement is taken देखो हम जब भी कोई experiment करते हैं, तो आव तोर पे, एक experiment को दो से तीन मरतबा करते हैं, chemistry में तो चलो तीन मरतबा, physics में एकसर पाच-पाच मरतबा करते हैं, तो ऐसा करके हम क्या कर लेते हैं, no negative error no, ऐसा हो सकता है, negative error आ सकता है, it shows positive error, वो भी आ सकता है it has no systematic error, systematic error का, हमारे reading लेने से तालुक नहीं है systematic error का तालुक है उस instrument से, तो तीनों की तीनों option गलत हैं, याद रखिए जब हम ज़ादा reading लेते हैं, तो हमाई reliability बढ़ती है, क्या हो सकता है एक बार गलत हो गया हो, दूसरी बार सही हो जाएगा, हो सकता है दो बार गलत हो गया हो, बाकी मरतबा सही हो जाएगा so it makes our reading more reliable number five, the basis of motor oil grading, जो motor oil की grading की जाती है bikes वगरा के अंदर, car वगरा के अंदर, engine में motor oil वगरा हम लोग डलवाते हैं, जो कि friction को reduce करता है तो वो किस तरीके से खरीदा जाता है, याद रखिए, उसकी grading की जाती है i вы ne aliment की विशकोसिटी से कि वो कितना viscous है, कितना गा डाल है, जितना गाडा होगा, उतना बहतर oil होगा मतलब बिल्कुली गाडा नहीं हो, लेकिन viscosity पर pajट करता है क्योंकि जैसे इंजन चलता रहता है तो हमें पता है उसका temperature बढ़ता है और temperature बढ़ता है तो liquid की viscosity कम होती है तो हमें एक ऐसा चाहिए जिसकी viscosity जियादा कम ना हो इसी विएसे जब कभी पुराना oil निकलता है बॉइस बगरने तो देखा होगा बाइक से जब oil बगरा चेंज कर हार्ड है SP2 hybridization की वज़ा से वांडर वाल्स forces की वज़ा से या large amount of energy required to break the bonds actual वज़ा ही है कि diamond के अंदर जो carbon है उनमें close packing होती है एक बात हो गई और दूसी बात ही है कि large number of covalent bonds होते है तो उसको break करना मुश्किल हो जाता है इसी वज़ा correct answer यह वाला है जो पूरा का पूरा underline हुआ है the color of universal indicator in basic solution basic solution के अंदर जो universal indicator है हमारी book के मुताबिक वो violet color देता है purple color देता है which is very closer to deep blue yellow नहीं green नहीं orange नहीं यह बहुत जादा closer है deep blue के इस वज़ा से अगर आप देखोगे table में book में तो आपको purple मिलेगा color which is very much close to deep blue in pi bond electron's density lies only above the nodal plane only below the nodal plane on the nodal plane both above and below the nodal plane सही आंसर तो यह है both above and below the nodal plane लेकिन उसका थोड़ा सा reasoning इदर देख लेते हैं दोनों तरफ होते हैं देखो जब हम बनाते हैं pi bonds जब हम pi bonds बनाते हैं तो इस तरीके से हम लोग pi bonds बना देते हैं तो जब हम कोई plane बनाते हैं तो हम यह कहते हैं कि electron की density उपर भी होती है और electron की density नीचे भी होती है मतब ऐसा नहीं है कि electron की density सिर्फ उपर होगी है सिर्फ नीचे होगी बलके दोनों तरफ होती है electron इदर भी लाए कर सकता है इदर भी लाए कर सकता है that's why यहाँ पर मैंने आपके लिए select किया है both above and below the nodal plane number 9 when the product of ionic concentration of sparingly soluble salt is equal to the solubility product the solution is set to be yad रखिये हम अगर product मालूम करते हैं ionic concentration की और sparingly जो थोड़ा बहुत soluble salt होता है और वो बराबर हो जाए उसकी solubility product यानि कि KSP के तो फिर उस solution को हम क्या कहते हैं वो solution कहलाता है saturated because वो equal आ रहा है अगर equal नहीं आता तो पिर हम उसको कहते हैं unsaturated है लेकिन saturated तब होगा जब ionic concentration और solubility product जो है वो एक दूसरे के equal हो number 10 the presence of hydrogen bonding in a liquid यह जो hydrogen bonding है न liquid के अंदर वो क्या करती है causes no effect, decreases viscosity, decreases boiling point सही answer है वो उसके vapor pressure पे असर डालती है जो hydrogen bond है वो vapor pressure को कम कर देते हैं ठीक है न और बाकी viscosity वागारा पर तो इतना गोई effect पढ़ता नहीं the presence of hydrogen bond is between तो देखो hydrogen bond की value आप देखें तो covalent से काम है कि covalent की value 150 kJ पर मोल तक जाती है लेकिन hydrogen bond उसके लिहाज से weaker bond है ठीक है और उसकी जो range है bond की energy है वो 20 से लेके 40 kJ पर मोल होती है नमबर 12 the oxidation number of magnees in KMNO4 तो KMNO4 देख लेते हैं यह हमारा question number 12 question number 12 KMNO4 अब जिनका confirm है उनका तो लेकि लेते है oxidation number potassium का हमारे पास आगिया 1 ठीक है magnees का में मालूम करना है oxygen 4 है और oxygen का में confirm होता है कि minus 2 के बराबर है और total यहाँ पर power 0 आ रही है कोई charge नहीं है तो 0 ही आना चाहिए तो 1 plus x और यह आगई values 8 is equal to 0 तो x की value चाहिए तो minus का 8 इस तरफ plus 8 हो जाएगा इस तरफ minus 1 हो जाएगा तो x बराबर हो जाएगा minus के sorry plus के 7 के तो यह हो गया उसका oxidation number plus का 7 number 13 when alpha is not equal to b a is not equal to b is not equal to c तिनो साइड डिफरेंट है एक crystalline structure है system है उसके इंदो तीनो साइड की लंबाईया different है यानिके a भी अलग है b भी अलग है और next c की value भी अलग है बट सारे के सारे angle 90 degrees है so this crystalline structure is known as monoclinic क्योंके आप एक बात याद रखना यहाँ पर beta 90 के बराबर नहीं है सिर्फ दो साइड है जो 90 degree के बराबर है तो जब दो साइड 90 degree के बराबर होती है कोई भी साइड equal नहीं होती so it is monoclinic जो के copper sulfate वगरा के अंदर common है आप देख सकते हो number 14 any real or imaginary line or wall which separates system from its surrounding ठीक है कोई भी system है जो के हमारे under consideration है तो एक boundary यह जो है न यह जो के imaginary भी हो सकती है wall या फिर वो physical भी हो सकती है real भी हो सकती है जो system को उसकी surrounding से अलग रखे तो system को अपनी surrounding से अलग रखेगा तो उसे हम कहते हैं boundary system भी नहीं हो सकता, surrounding भी नहीं हो सकता boundary है, state भी क्या है the value of planks constant यानि के h इस planks constant की value याद रखनी है joule second के अंदर planks constant जो है न वो energy जो value रखता है planks constant वो होती है 6.625 10 raised to the power minus 34 joule second अब एक बात आपने समझनी है जो के mcqs में बहुत common है planks constant कोई mass थोड़ी है कि kilogram में उसका unit आ रहो ये भी नहीं है, वो इन दोन में चलो आप confuse हो रहे है तो हो जा लेकिन kilogram तो at least नहीं है जो planks constant है h e बराबर होता है hf के या h new के frequency आ रही है इदर तो अगर मैं value निकालूंगा h की energy divided by frequency आएगा तो वो किसी भी तौर पे mass नहीं है, तो आपने kilogram वालों को तो देखते ही गलत कर देना है the pH of milk of magnesia milk of magnesia क्या चीज़ है milk of magnesia होता है magnesium hydroxide magnesium hydroxide को जाएगो milk of magnesia कहते है and which is in the range 10.5 हरकिस इसको milk नहीं समझना, यूंकि milk की actual value 6.6 होती है अगर आप milk की सिर्फ बात कर रहे हो ना, जो normal milk है, उसकी pH 6.6 होती है, लेकिन milk of magnesia which is magnesium hydroxide उसकी value होती है 10.5 the percentage dissociation of NH4OH is, जो percentage dissociation है NH4OH की value याद रखनी है सीधा सीधा, percentage dissociation 1.4% होती है solution नहीं है, directly इस value को आपने याद रखना है, ठीके बई तो यह सारे MCQs थे, जो कि 2016 में थे, तो हमने इनको solve करा, और कुछ practice करी और कुछ directly याद रखने वाले थे ठीक है, उनको directly याद रख सकते है कोई सवाल है, तो बिलकुल बता देना मैं इन्शालला उसको comment section में explain कर दूँगा that's all for this lecture, अल्ला हाफिस बिल्टा